दोस्तों जादू देखना किसे पसंद नहीं लेकिन क्या आपने कभी इसके पीछे की हकीकत को जानने की कोशिश की है आज हम आपको कुछ ऐसे ही जादू की ट्रिक्स बताएगे और उनके पीछे के सीक्रिट्स को रिविल करेगे तो बने रहे इस वीडियो के आखिर तक पहली ट्रिक दॉम चेंबर एक मिजिशिन है जिनकी मैजिक के बारे में बहुत कम लोगों को पता है लेकिन आज हम आपको इनकी एक मैजिक ट्रिक के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्होंने इस ट्रिक को अमेरिकन्स गॉट टैलेंट में परफॉर्म किया था और अपने इस परफॉर्मेंस से सभी को हैरान कर दिया था तो क्या है वो ट्रिक इसमें उन्होंने ओडियोंस को एक पेपर बैग दिखाया जो पूरी तरह से खाली था लेकिन वो अपने हाथ उस बैग में डालकर बियर की बॉटलों को निकालता फिर बाद में उन्होंने उस बैग से कई सारी बॉटलर्स को निकाला कभी वो अपने जैकेट की आस्तिन से बियर की बॉटल निकालते और कभी उस बैक से चोटी चोटी बोटलों को निकाल कर उसे एक बड़ी सी बोटल में बदल देते हैं और अब हम बात करते हैं इस ट्रिक के सबसे हैरान करने वाली मैजिक ट्रिक के बारे में वो अपनी शूस को उतारते और उसमें से एक बियर के भरे गलास को निकाल कर दिखाते और कभी अपनी शूस से एक बियर के खाली गलास को बाहर निकालते तो अब बात करते हैं उन्होंने ये कैसे किया ये सिर्फ हातों का कमाल है और इस स्टेज पर रखे इस टेबल के बिना इस ट्रिक को पर्फॉर्म करना पॉसिबल नहीं है इस टेबल में ये हिडन शिल्फ है जो बहार से नहीं देखा जा सकता और इसी में उस मिजिशियन ने बियर की गलास को रखा था और कुछ अपने जैकेट्स की पॉकिट में और सही वक्त पर अपनी स्किल्स का इस्तिमाल करके वो एक एक करके बॉटलों को बहार निकाल रहा था अब बात करता है उस मिजिशियन ने खाली पेपर बैक से भरे गलास को कैसे निकाला तो इस ट्रीक में पेपर बैक को पीछे से कट किया गया था और उडियंस के देखने पर उन्हें वो बिलकुल नॉर्मल सा बैक दिखाई दिया और बड़ी ही चालाकी से अपने हातो को बैक में डालकर उसके कटे हुए हिस्से के जरिये अपनी पॉकिट से उन बोटलों को बाहर निकाला और इस ट्रीक का इस्तिमाल करके वो अपने दूसरे पॉकिट से बोटलों को बाहर निकालता अगर आप ध्यान से देखो तो आपको ये ट्रिक समझा जाएगी और दूसरी ट्रिक में वो अपने बैक से एक छोटी बोटल को बड़ी बोटल में बदल देते हैं अगर आपने घौर से देखा तो आप नोटीश करोगे और के हाथ में पहले से ही एक छोटी सी बोटल मुझूद थी और उसने लोगों का अटेंशन उस बैक पर ही बनाए रखा और बड़े ही चालाकी से अपने लेफ्ट साइड के पॉकिट से बियर की बोटल को उस छोटी बोटल से बदल दिया दोस्तो इस ट्रिक में मिजिशियन एक इस्पून लेता है और बहुत ही ध्यान से देखता है उसे और देखते ही देखते वो इस्टिल का चमच खुद बखुद मुढ़ने लगता है मिजिशियन का कहना है कि वो ये सब अपने दिमाग की शक्ती से करते हैं लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता अब जानते हैं इस ट्रिक के सच्चाई के बारे में तरसलिम मिजिशियन पहले से ही एक मुड़ा हुआ इस्पून अपने हाथ में रखता है और उसके साथ उस चमच का पिछला कटा हुआ हिस्सा भी अपनी उंगलियों में छुपा कर रखता है और वो बैंड चमच को बढ़ी आसनी से अपने हाथों में छुपा लेता है और चमच का दूसरा हिस्सा अगले हिस्से से इस तरह जुड़ा होता है कि दर्शकों के देखने पर ऐसा लगता है कि वो एक ही इस्पून है और इस्टेच पर मिजिशियन उस चमच को ऐसे देखता है मानो वो अपनी माइन की पावर का इस्तिमाल कर रहा हो और बड़ी ही चालाकी से चमच के दूसरे हिस्से को नीचे की तरफ मूव करता है और उसे अपनी जैकेट में छुपा लेता है और उस बैंड इस्पून को दर्शकों के सामने दिखा कर ये विश्वास जिलाता है मानो उसने चमच को अपने माइन की वज़ा से बैंड किया ये एक ऐसी ट्रीक है जो कोई भी बड़ी आसानी से कर सकता है ये ट्रीक आपने भी बहुत बार देखी होगी जिसमें मिजिशियन अपने हातों के बीच नोट को लटका देता है जिसे देखने पर नोट खुद बोकुत हवा में उरती हुई दिखाई देती है अब जानते ह इसका सीक्रेट तो इसे करने के लिए सिर्फ ऐसे थ्रेट की जरूरत है जो बहुत पारिक और आसानी से दिखाई ना दे ये एक स्पेशल तरह का धागा होता है जिसे मिजिशियन थ्रेट कहा जाता है जो देखने पर बिल्कुल दिखाई नहीं देता फिर मिजिशियन इस धागे को किसी स्पेशल टेप से नोट पर चिपका देता है और फ्रिजादुकर उसे कुछ इस तरह स्टेच पर दिखाता है नमबर चार दबो एंड एरो ट्रिक एक बहुती मशूर मिजिशियन एरन क्रो जो एक डेंजरस ट्रिक के लिए जाने जाते है और उन्होंने इस से पूरी दुनिया को हैरान कर दिया उसने ये परफॉर्मेंस अमेरिकन्स गॉट टेलेंट और दूसरे कई शोज में किया था एरन ने पहले स्टेच पर दो जज़स को बलाया और और इस लड़की को अपना हाथ दिखाने को कहा उसके बाद उसने हाथ से एक रिंग निका उसके बाद उसने एक एपल को अपने पॉकेट से निकाला और एक नाइप से एपल के सेंटर में एक होल किया फिर उस एपल के एक सुराख में उसने रिंग को डाला और उसे बाहर से बन कर दिया इसके बाद मिजिशियन ने एक दूसरे जज को उस लड़की के पीछे खड़े होने को कहा उसके बाद जज को एक उड़न ट्रेप पकड़ने को कहा जिसके उपर एपल रखा था उसके बाद Aaron ने टार्गेट पर सटीक निशाना लगा कर तीर से टार्गेट को शूट किया और उस टार्गेट बोर्ड पर धसे तीर से वही रिंग निकलती है जो उसने Apple में रखा था तो उसने ये कैसे किया तो जानते हैं इस टिक के सीक्रेट के बारे में असल में Aaron ने कोई तीर शूट नहीं किया था जो भी आपने देखा वो महस एक इलूजन था सिर्फ हाथ का कमाल था ये सारी चीज़े अलग-अलग है जिसे सही टाइम पर स्टेट करके परफॉर्म किया गया है तीर को दागना एपल के दो हिस्सों में तुकडे होना और टारगेट पर तीर को शूट करना ये सब एक टेकनीक की मदश से किया गया है और इस मेकैनिजम ने इस ट्रिक को पॉसिबल बनाया है इस तीर कमान में ही एक सीक्रेट शुपा है असल में असल में इससे तीर निकलता ही नहीं बलके वो उसी में लगे एक मेकैनिजम की वज़ा से वही राउंड हो जाता है और इसमें लगा लेजर लाइट जो लोगों का ध्यान बटकाने के लिए काफी है देखने पर लगता है मानो एरन ने सच में तीर चलाया अब बात करते हैं टारगेट बोट की दरसल इस टारगेट बोट में पहले से ही एक तीर फिट किया गया था और इस काले कपड़े के पीछे इस तीर को एक स्प्रिंग मेकैनिजम की मदद से बाहर ऐसे रिलीज किया जाता है जिसे देखने में लगता है यहां सच में तीर को शूट किया गया है और इसे एक रिमोट की मदद से चलाया जाता है अगर आप इसकी एंगिलर मुमेंट को देखोगे तो इस मेकैनिजम को समझ जाओगे अब बात करते हैं इसमें मौजुद रिंग की तो क्या यह रिंग फेक है बिल्कुल नहीं बलके यह वही रिंग है जो उस जजज ने पहनी थी तो आकी यह रिंग उस तीर में कैसे गई तो इसका सीक्रेट उस एपल में है जिसमें एरन ने सुराख किया था आप इस एपल को जरा गौड से देखिए देखोगे तो पता चलेगा कि इसमें जो सुराख है वो दोनों सिरों से सेम नहीं है बलके इसका एक सिरा बहुत चोटा है और दूसरा काफी बड़ा है मिजिशिन ने बड़ी ही चालाकी से उस रिंग को एक छेश से गुजार कर दूसरे से उसे निकाल लिया और अपने पास उसे छिपा लिया और जब आपने टारगेट को सही पोजिशन पर रख रहा था उसी वक्त उसने रिंग को वहाँ फिट कर दिया अब बात करते हैं उस एपल के दो हिस्सों में तुकड़े होने की तो वो कैसे हुआ तो इसका जवाब है उस ट्रे में जिस पर एपल रखा गया था यहाँ पर भी एक स्प्रिंग मेकैनिजम का इस्तिमाल किया गया है जिसे रिमोट की मदद से उसमें मौझूद लोडेड नाइफ को ऐसे रिलीस किया गया है जिससे वो एपल परफेक्ली दो हिस्सों में बढ़ गया और इन सारे ही मेकैनिजम की मदद से इस इलूजियन को मुम्कीन बनाए गया है अब बात करते हैं एक ऐसे मैजिक ट्रिक की जिसने पुरी दुनिया को हैरान कर दिया और कोई भी इस ट्रिक को रिविल नहीं कर पाया बलके बहुत लोग इसे एक रियल मैजिक समझते हैं इस मैजिक ट्रिक को ब्रिटेंड गौट टैलेंट में परफॉर्म किया गया है जिसमें एक मिजिशियन मार्शल नामे शक्स एक बेट पर लेट जाते हैं और सोनी की एक्टिंग करते हैं फिर मार्शल अपने आपको एक चादर से कवर करता है और अचानक से एक लड़की बहार निकलती है ये इतने कम समय में होता है कि कोई समझ नहीं पाता और अगर ये कोई हाथ की सफाई भी है तो इतने कम टाइम में कैसे की जा सकती है इसके बाद स्टेच पर एक आग लगाई जाती है और उस स्पाक के बीच से हमें मार्शल दिखाई देते हैं और इस बार उनका ड्रेस भी चेंज होता है इसके बाद मार्शल को एक पिंजरे में बंद किया जाता है और काली टेप से उस पिंजरे को कवर किया जाता है और उस पिंजरे से नेजे गुजारे जाते है और फिर इस पिंजरे को जला दिया जाता है जिसमें मार्शल मौजूद होते है और फिर मार्शल दोबारा उसी बेट पे लेटा हुआ मिलता है और उसमें वही कपड़े पहने होते हैं जो उसमें सोने से पहले पहना होता है और इस तरह इस ट्रिक को परफॉर्म किया जाता है आपने ज़रूर सोचा होगा आखर ये हुआ कैसे तो सबसे पहले बात करते हैं इस magic के उस पार्ट की जिसमें उस आदमी की जगा एक लड़की आ जाती है जो वहाँ मौजूद नहीं होती असल में इस मैजिक का सिक्रेट नीचे मौजूद उस बेड में है अगर आप ध्यान से दिखोगे तो आपको बेड के नीचे मौजूद एक कर्व दिखाई दिखा ये कर्व ऐसे ही नहीं है बलकि यहाँ एक आदमी की जगा मौजूद है और बेड के लेफ्ट साइड में एक कमपार्टमेंट है जहां से वो आसानी से खुल जाता है और अगर हम इस वीडियो में देखे तो एक आदमी शेयतान का भेज बना कर जज़स को डराता है ताकि उनका ध्यान भटक जाए और उसी दोरान आप देखोगे के बेड में से कोई निकलता है और यही इस ट्रीक का सीक्रेट है जिसे देखकर हर कोई चौग जाता है और अब जानते है इतने शौट टाइम में उसके कपड़े कैसे बदल गए तो इस मैजिक की शुरुआत में आप देखोगे तो आपको अंदर एक यलो कलर का शर्ट निजर आएगा अब बात करते है जब मार्शल उस पिंजरे में मौजूद होते है तो कुछ लोग पिंजरे से नेजे गुजारते है तो ये कैसे हुआ आप गौर करोगे तो आपको दिखेगा कि इस केज के नीचे भी एक प्लेटफॉर्म मौजूद है जिसमें भी उसी कमपार्टमेंट का इस्तिमाल किया गया है और जब इसे बेट के साथ जोड़ा जाता है तो मार्शल उस केज वाल तो देखा इनी टेकनीक की मदद से इस मैजिक ट्रिक को अंजाम दिया गया है ये देखने में जितना आसान दिखाई देता है असल में इसे परफॉर्म करना उतना ही मुश्किल है इसमें प्रैक्टिस और सही टाइमिंग की बहुत जरूरत है तो आज के लिए बस इतना ही फिर से मिलेंगे अगले वीडियो